बात उस भरतनाट्यम डांसर की जो विदेश में अपना चमक धमक भरा करियर छोड़कर अब आदिवासी लड़कियों को डांस सिखा रही हैं। कौशल्या श्रीनिवासन अमेरिका की एक यूनिवर्सिटी में विज़िटिंग प्रोफेसर रह चुकी हैं और कई विदेशी छात्रों को भरतनाट्यम सिखा चुकी हैं, लेकिन अब वो वापस अपनी सरज़मीं पर लौट आई हैं। बीबीसी के सहयोगी पत्रकार नटराजन सुंदर की ये रिपोर्ट देखिए।
चेन्नई के नज़दीक थिंडीवनम और आसपास के इलाकों के स्कूलों में पढ़ने वाली बहुत सी आदिवासी इरुलर लड़कियां यहाँ भरतनाट्यम सीख रही हैं।
சொசைட்டியோட ரொம்ப அடித்தட்டு மக்கள் அப்படியே அவளை வச்சுட்டு இருக்க முடியாதுல்ல.
निचले तबके के लोगों को पढ़ने, सीखने और कला को अनुभव करने का मौका मिलना चाहिए। अगर हम उन्हें सिखाने के लिए तैयार हैं तो वो भी सीखने के लिए आगे आएंगे।
அவங்களும் படிக்கணும், அவங்களும் கலைகள் கற்கணும், அவங்களும் எல்லாத்தையும் அனுபவிக்கணும்.
अगर मैं दस लोगों को सिखाती हूँ और उनमें से दो भी उसे सीखना जारी रखते हैं तो ये मेरी कामयाबी है।
சொல்லி கொடுக்கறதுக்கு நம்ம முனைஞ்சு வந்தா அவங்க தானா வருவாங்க. பத்து பேர் வந்து அதுல ரெண்டு பேர் இதை வந்து ஒரு எடுத்துட்டா that is my success.
मेरा नाम कौशल्या श्रीनिवासन है। मैं एक कलाकार, छात्र और शिक्षक हूँ।
Kausalya Srinivasan ஒரு பரதநாட்டிய கலைஞர்,
मैंने डांस पद्मश्री चित्रा विश्वेसरन से सीखा है।
மாணவி, டீச்சர், எல்லா பரிமாணங்களும் எனக்கு வந்து இருந்துட்டே இருக்கு.
मैंने कई सालों तक विदेशों में डांस सिखाया और मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को डांस के इस हुनर से जोड़ना चाहती थी।
பத்மஸ்ரீ திருமதி சித்ரா விஸ்வேஸ்வரன் அவர்களின் மாணவி, பல வருடங்கள் வெளிநாடுகளில் போய் படிப்பிச்சிருக்கேன்.
मैं 2003 में एक स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत अमेरिका गई थी और मुझे कैनेडी सेंटर में परफॉर्म करने का मौका भी मिला। इस सेंटर की एक पहल आर्ट फॉर ऑल के तहत लोग यहां आकर बिना पैसे खर्च किए अपनी पसंद का कोई भी परफॉर्मेंस एक घंटे तक देख सकते हैं।
எல்லா தருணத்துலேயுமே என்ன எனக்கு ஒரு மோட்டிவேஷன் இருந்தது அப்படின்னா, இதை அடுத்தடுத்த லெவலுக்கு எல்லாருக்கும் எடுத்துன்னு போகணும் அப்படின்னு. ரெண்டாயிரத்தி மூணுல நான் ஃபுல் பிரைட் ஸ்காலர் அண்ட் ரெசிடென்ட்டாக அமெரிக்காவுக்கு போன போது என்னை கெனடி சென்டரில் ஆடுறதுக்கான ஒரு வாய்ப்பு கிடைச்சிது.
मुझे ये आइडिया अच्छा लगा और मैं ऐसा ही कुछ अपने देश में करना चाहती थी। मेरे मन में ये विचार था और फिर मेरा संपर्क मद्रास हाईकोर्ट के पूर्व जज जस्टिस चंद्रू से हुआ।
அப்போ போய் அங்கே ஆடுறதே அந்த கெனடி சென்டரில் ஒரு ஒரு மணி நேரம் ஆர்ட் ஃபார் ஆல் ஒரு இனிஷியேட்டிவ் இருக்கும்.
जब मेरी उनसे बात हुई तो मैंने पूछा कि क्या मैं आदिवासी इरुलर लड़कियों को डांस सिखा सकती हूँ, तो उन्होंने इस काम में मेरी मदद की।
அதை எல்லாரும் வந்து கெனடி சென்டர் பார்க்க வரவங்க எல்லாம் அங்கே அன்னைக்கு என்ன கலை நடக்கிறதோ அதை வந்து ஃப்ரீயாக பார்க்கலாம். ஸோ அப்புறம் என்ன நான் நினைச்சேன், இது ஒரு நல்ல ஐடியா, நம்மளோட நாட்டிலையும் இந்த மாதிரி ஏதாவது ஒரு நோக்கத்தோட பண்ணுங்கிறதுக்காக நினைச்சுட்டே இருந்தேன்.
ये किसी एक वर्ग के लोगों के लिए नहीं है, बल्कि ये सभी बच्चों के लिए है। इन बच्चों को सिखाना मेरा जुनून भी था।
मेरा नाम रेजीना है और मेरे पति का नाम चंद्रबाबू है।
என் பேர் ரெஜினா.
वो पेशे से एक पेंटर हैं और मैं सिलाई का काम करती हूँ।
எங்கள் வீட்டுக்கார் பேர் சந்திரபாபு. அவர் பெயிண்ட் வேலை செய்கிறாரு. நான் வந்து டைலரிங் துணி தைப்பேன்.
मेरे दो बच्चे हैं, बेटा नौवीं क्लास में और बेटी छठी क्लास में है।
பள்ளிக்கூடத்தில் வந்து கொஞ்சம் பரதநாட்டியம் சொல்லித் தராங்க, இலவசமாக வந்து சொல்லித் தராங்கன்னு சொன்னாங்க.
मेरी बेटी टीवी पर आने वाले गानों पर डांस करती थी।
என் பொண்ணு ரெண்டு நாள் கிளாஸுக்கு போனாங்க.
फिर उसने मुझे बताया कि उसके स्कूल में बिना फीस के भरतनाट्यम सिखाया जा रहा है।
என் பொண்ணு வந்து சொன்னாங்க, ரெண்டு நாள் பரதநாட்டியம் கிளாஸுக்கு போனேன், எனக்கு ஆர்வமாக இருக்குதும்மா அப்படின்னு.
I don't know how far I'm going to succeed, but I'm going to try.
ये सिर्फ एक कोशिश है और मैं नहीं जानती कि मैं किस हद तक कामयाब हो पाऊंगी, लेकिन मैं कोशिश कर रही हूँ और इसके लिए काम भी करती रहूँगी।
I'm going to work towards it. என் கூட எத்தனையோ ஸ்டூடெண்ட்ஸும் எனக்கு ஹெல்ப் பண்றாங்க. என் டாட்டர்
बहुत से छात्र मेरी इसमें मदद कर रहे हैं।
லாயர்.